Everyone, welcome back to my YouTube channel. So friends, Madhya Pradesh स्वास्थ्य विभाग की दो बड़ी अपडेट्स के साथ हम यहाँ पर आ चुके हैं। जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे हैं, लिखा हुआ संविदा कर्मियों के सालाना अनुबंध अब खत्म, सुविधाएँ नियमित जैसी। और दूसरी जो बड़ी खबर है, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता जो हैं उनका मानदेय तीन हज़ार रुपये प्रतिमाह बढ़ा दिया गया। हर साल दस एक हज़ार का इंक्रीमेंट होगा, सहायिकाओं को भी होगा फ़ायदा। तो यहाँ पर जो अभी कल आ, संविदा कर्मियों का जो सालाना अनुबंध नवीनीकरण खत्म करने की जो घोषणा की है मुख्यमंत्री ने, उसकी पूरी अपडेट हम आपके साथ यहाँ पर शेयर करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें और अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं या फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल के आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फ्रेंड्स, चलते हैं डायरेक्टली अपडेट पर। तो सबसे पहले यहाँ पे बता दें कि इससे पहले भी 16 जून को एक नोटिफिकेशन, एक अपडेट जारी हुई थी दैनिक भास्कर की तरफ से, जिसमें कि संविदा स्वास्थ्य कर्मियों को 50% तक भर्ती परीक्षा जो है उसमें आरक्षण का लाभ दिया गया था। तो इसके बारे में पहले भी एक अपडेट आप लोगों को प्रोवाइड की गई थी। फाइनली यहाँ पर घोषणा भी हो चुकी है, तो अब पूरी अपडेट आपके साथ हम यहाँ पर शेयर करेंगे। वो कटिंग भी आपको यहाँ पर दिखाएंगे, पुरानी अपडेट भी आपको यहाँ पर हम दिखाने वाले हैं। तो चलते हैं अपडेट पर। तो सबसे पहले यहाँ पे अपडेट को हम ओपन कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं दैनिक भास्कर भोपाल पाँच सात दो हज़ार तेईस की एक ये बड़ी अपडेट आप लोगों के लिए यहाँ पे पहली अपडेट है यहाँ पे, जो कि है आप देख सकते हैं आंगनवाड़ी कार्यकर्ता का मानदेय तीन हज़ार रुपये प्रतिमाह बढ़ा दिया गया है। हर साल एक हज़ार का इंक्रीमेंट होगा, सहायिकाओं को भी होगा फ़ायदा। तो यहाँ पर आप साफ साफ बड़ी हेडिंग में देख सकते हैं। अब यहाँ पर दिया गया है कि भोपाल की तरफ देख सकते हैं, दैनिक भास्कर भोपाल की अपडेट है। सरकार ने आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं का मानदेय तीन हज़ार रुपये बढ़ा दिया है। इन्हें हर महीने तेरह हज़ार रुपये मिलेंगे, यानी कि पहले दस हज़ार मिलता था, अब यहाँ पर तेरह हज़ार हो जाएगा। सहायिका व मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ता का भी मानदेय सात सौ पचास रुपये से बढ़ाकर बढ़ गया है, जिसकी वजह से अब उनको जो है पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये कर दिया गया है। मंगलवार को कैबिनेट बैठक में इस पर मोहर लग गई, तो यहाँ पे कैबिनेट की मोहर भी लग गई है। मंगलवार को जो बैठक हुई संविदा स्वास्थ्य कर्मियों से रिलेटेड, उसमें ये इस पर मोहर भी लगा दी गई है। मुख्यमंत्री की तरफ से इसकी घोषणा कर दी गई है। फिर भी यहाँ आगे दिया गया, यह भी तय हुआ है कि कार्यकर्ताओं को रिटायरमेंट पर एक पॉइंट पच्चीस लाख रुपये मिलेंगे। तो जो भी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हैं या जो भी कार्यकर्ता हैं, सहायिका हैं या जो भी हैं, उनको यहाँ पर दिया हुआ है कि जो भी कार्यकर्ता हैं उनको रिटायरमेंट जब होंगे तो उनको एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये मिलेंगे, यानी कि सौ लाख रुपये यहाँ पर दिए जाएंगे रिटायरमेंट के बाद। इनका मानदेय हर साल एक हज़ार रुपये बढ़ेगा। तो अब जो भी ये आंगनबाड़ी कार्यकर्ता है, इनका मानदेय एक हज़ार रुपये प्रति वर्ष जो है बढ़ेगा। सहायिका व मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता को रिटायरमेंट पर एक लाख रुपये मिलेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग अलग दिया गया है। जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ता है उनको रिटायरमेंट पर एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये और जो सहायिका और जो भी मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता है उनको जो है रिटायरमेंट पर एक लाख रुपये दिया जाएगा और हर साल इनका जो है इंक्रीमेंट पाँच सौ रुपये का रहेगा। मध्य प्रदेश में नब्बे हज़ार से अधिक आंगनबाड़ी है। बढ़ा मानदेय अगस्त से मिलने की संभावना है। तो यहाँ पर आपको बता दें कि जो है जो आंगनवाड़ी कार्यकर्ता हैं, इनको यहाँ पर एक हज़ार रुपये का इंक्रीमेंट हर साल बढ़ेगा। अब इनका जो है दस हज़ार से जो है पहले था सैलरी, अब इनका जो है एक बढ़ा के तीन हज़ार इनका जो है मानदेय बढ़ा दिया गया है। इस वजह से अब इनको तेरह हज़ार रुपये मिलेगा। और जो सहायिकाएँ हैं, सहायिका हैं या मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ता हैं, इनका जो है मानदेय हर साल पाँच सौ रुपये बढ़ेगा। अभी इनको जो है मानदेय मिला था पाँच हज़ार रुपये और इस बार जो है अभी सात सौ पचास रुपये बढ़ाया गया है। तो अब जो है इनको पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये बढ़ेगा। प्लस जो है, जो आंगनवाड़ी कार्यकर्ता है, इनको रिटायरमेंट पर one point two five lakh रुपये मिलेगा और जो सहायिका और मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ता है, इनको एक लाख रुपये यहाँ पर जो है रिटायरमेंट के बाद मिलेगा। तो ये हो गई पहली बड़ी अपडेट। और फिर साथ में यहाँ पे आप देख सकते हैं, दिया भी गया है दस नए कॉलेजों को भी मंजूरी यहाँ पे दी गई है। कैबिनेट में दस नए कॉलेज की स्थापना, चार कॉलेजों में नए संकाय और सात कॉलेजों में नए पीजी सब्जेक्ट शुरू करने को भी मंजूरी दी है। इसके लिए पाँच सौ नवासी नए पदों को भी स्वीकृति मिली है। इसके अलावा माँ अहिल्या देवी कल्याण कल्याण बोर्ड का गठन होगा। इसमें एक अध्यक्ष व चार सदस्य होंगे। इसी तरह संत रविदास सांस्कृतिक एकता न्यास की स्थापना व गठन भी होगा। तो यहाँ पे दस नए जो है कॉलेजों को मंजूरी मिली है, दस नए कॉलेज बनेंगे और इसके लिए पाँच सौ नवासी पद भी सृजित कर दिए गए हैं। इसके लिए स्वीकृति भी मिल चुकी है। तो ये बहुत ही बड़ी अपडेट यहाँ पर आप सभी कैंडिडेट्स के लिए रहने वाले मध्य प्रदेश के जो भी कैंडिडेट्स हैं, इन सभी के लिए बड़ी अपडेट यहाँ पे आ चुकी है। अब दूसरी चलते हैं दूसरी बड़ी अपडेट की तरफ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये भी आज ही की बड़ी अपडेट यहाँ पे पाँच सात दो हज़ार तेईस और भोपाल की दैनिक भास्कर भोपाल की बड़ी अपडेट है। कर्मचारियों को फ़ायदा, चुनाव से पहले सीएम ने दी सौगात। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि चुनाव आने वाले हैं, उससे पहले यहाँ मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की तरफ से यहाँ पे बहुत ही बड़ी सौगात जो है संविदा कर्मियों को दी गई है। आप देख सकते हैं संविदा कर्मियों के सालाना अनुबंध अब खत्म, सुविधाएँ नियमित जैसी। तो अभी जो सालाना अनुबंध होता था उसको ख़त्म कर दिया गया है, अब सुविधाएँ नियमित जैसे इन लोगों को मिलेंगी। अब आगे यहाँ पे देख सकते हैं अपडेट दी गई है कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मंगलवार को विभागों में काम कर रहे संविदा कर्मियों का सालाना अनुबंध नवीनीकरण खत्म करने की घोषणा की है। पहले ऐसा होता था कि आप ज्वाइन करते थे, एक साल का अनुबंध होता था, उसके बाद नवीनीकरण होता था। अब इसको ख़त्म करने की घोषणा कर दी गई है मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की तरफ से। अब इन्हें जो है वेतन, ग्रेच्युटी और छुट्टियों जैसी सुविधाएं नियमित कर्मचारियों की तरह मिलेंगी। तो जैसे कि अभी तक नियमित कर्मचारियों को छुट्टियाँ मिलती थीं या ग्रेच्युटी मिलती थी या वेतन मिलता था, उसी के अनुसार अब इनको भी यहाँ पे सैलरी मिलेगी। आगे दिया गया सीएम मोतीलाल नेहरू स्टेडियम में संविदा कर्मियों के सम्मेलन को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मेरी सरकार कोविड काल में बनी थी, उस समय संविदा कर्मियों ने लोगों की जान बचाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। आप लोग एमपी रूपी भवन की नींव के पत्थर हैं, इसलिए मैं आपकी अनिश्चितता खत्म कर रहा हूं। अब से हर साल होने वाले अनुबंध की प्रक्रिया खत्म की जाती है। चौहान ने हंसते हुआ कहा कि कुछ अफसरों को तो इसमें ही मज़ा आता था है कि कर्मचारी आखिर उनके पास ही आएगा अनुबंध के लिए। तो ये इस अनुबंध की जो प्रक्रिया होती थी उसको यहाँ पे ख़त्म कर दिया गया है। तो ये जो है साथ में।
और जो है इनको जो संविदा कर्मी होंगे उनको नियमित कर्मचारियों की तरह ही अब वेतन, ग्रेचुटी और छुट्टियों का भी लाभ मिलेगा। साथ में यहाँ पे एक घोषणा और भी की, आप देख सकते हैं ये कटा वेतन वापस मुकदमे खत्म होंगे, तो ये भी घोषणा यहाँ पे की है। तो ये मुख्यमंत्री ने बोला है कि नेशनल पेंशन स्कीम का लाभ भी मिलेगा, हंड्रेड परसेंट वेतन मिलेगा, यानी कि जो पहले ग्यारह मंथ का मिलता था अब बारह महीने पूरे का पूरा मिलेगा। और रिटायरमेंट के समय ग्रेचुटी भी मिलेगी, स्वास्थ्य बीमा का लाभ भी मिलेगा। नियमित पदों पर भर्ती में संविदा कर्मियों को पचास प्रतिशत आरक्षण मिलेगा। नियमित के समान ही अवकाश, मातृत्व अवकाश नियमित महिला कर्मचारियों जितना ही मिलेगा। आंदोलन में जो जो अभी स्ट्राइक हुई थी पीछे एक संविदा कर्मियों की, उनमें जो कटा वेतन हुआ, काटा गया था वेतन कैंडिडेट्स का, अब संविदा कर्मियों का, उनका जो वेतन है वो भी वापस किया जाएगा और जो मुकदमे हुए थे वो भी वापस होंगे। तो ये बहुत ही बड़ी अपडेट आप सभी जो मध्य प्रदेश के संविदा कर्मचारी उनके लिए रहने वाली है। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं एक अपडेट यहाँ पर और दी गई, सीखो कमाओ योजना, इसकी अपडेट मैंने आपको अभी एक दिन पहले ही दी थी। पंद्रह अगस्त तक एक लाख भर्तियाँ की जाएंगी। मुख्यमंत्री ने रविंद्र भवन में मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना के पोर्टल ऐप का उद्घाटन किया। कल ही यहाँ पर उद्घाटन हुआ, तो कल से यहाँ पर रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। इसके साथ यहाँ रजिस्ट्रेशन शुरू हुए। उन्होंने कहा कि अलग अलग सात सौ ट्रेड चुने जाएंगे, चुने हैं और दस हज़ार चार सौ बत्तीस प्रतिष्ठान रजिस्टर हुए हैं। तो अभी तक दस हज़ार चार सौ बत्तीस जो है कंपनियां रजिस्टर्ड हो चुकी, प्रतिष्ठान रजिस्टर हो चुके हैं। अब उनमें जो है इन लोगों को जो युवा युवा कैंडिडेट्स हैं उनको यहाँ पे इंटर्नशिप कराई जाएगी और उनको वहाँ पे जॉब का अवसर मिलेगा। इस महीने के आठ से इस महीने के आठ से दस हज़ार रुपये तक मिलेंगे। इस मतलब जो इसमें कैंडिडेट काम करेंगे उनको आठ से दस हज़ार रुपये पर मंथ इनको जो है सैलरी दी जाएगी, इंटर्नशिप दी जाएगी। सीएम के मुताबिक पचपन हज़ार भर्तियां हो चुकी हैं और पंद्रह अगस्त से पहले एक लाख से अधिक सरकारी भर्तियां की जाएंगी। तो ये बहुत ही बड़ी अपडेट आप सभी कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर रहने वाली है। और इससे पहले भी भास्कर ने एक अपडेट यहाँ पे आप देख सकते हैं जारी की थी, संविदा कर्मियों को नियमित जैसी सुविधाएं और भर्ती में पचास प्रतिशत आरक्षण की खबर भास्कर ने सोलह जून को छापी थी। तो वो अपडेट भी आपको हम यहाँ पे दिखा देते हैं जो अपडेट जारी की गई थी। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं दैनिक भास्कर भोपाल के सोलह छः दो हज़ार तेईस यानी सोलह जून की अपडेट यहाँ पहले भी जारी की गई थी, जिसमें दिया गया था मध्य प्रदेश में खत्म होगा संविदा कल्चर, चुनाव से पहले ऐलान होगा। संविदा मतलब अब पक्के कर्मचारी, नई पॉलिसी में पूरा वेतन कोटा फिफ्टी परसेंट। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये भर्ती जो नोटिफिकेशन या अपडेट पहले भी जारी की जा चुकी थी, जिसमें बताया गया सीधी भर्तियों में भी अभी संविदा को बीस प्रतिशत कोटा मिलता था, अब यहाँ पे पचास प्रतिशत कोटा दिया जाएगा और पेंशन पर भी विचार किया जाएगा। इसकी अपडेट आपको पहले भी प्रोवाइड कर दी गई थी, जिसमें बताया गया था मध्य प्रदेश के विभिन्न विभागों में काम कर रहे ढाई लाख से ज़्यादा संविदा कर्मचारियों के लिए बड़ी खबर है। सर, सरकार राज्य से संविदा कल्चर खत्म करने जा रही, इसकी तैयारी शुरू हो गई है। संविदा कर्मचारियों को सरकारी कर्मी की तरह सुविधाएं देने के लिए पॉलिसी तैयार कर ली गई। इस पर जून के आखिरी में मुहर लग सकती है। फाइनली जून के आखिरी में मुहर लग नहीं लगी, लेकिन जुलाई के फर्स्ट वीक में यहाँ पे फाइनली यहाँ पे मुहर लग गई है। और अब यहाँ पे अभी जो अपडेट मैंने आपको प्रोवाइड की वो इसी से रिलेटेड यहाँ पे आप लोगों को अपडेट मिल चुकी है कि जुलाई के फर्स्ट वीक में ही यहाँ पर उस पर कैबिनेट की मुहर लग गई है और संविदा कल्चर को ख़त्म कर दिया गया। अब परमानेंट जैसी सुविधाएँ जो संविदा कर्मचारी हैं उनको भी मिलेंगी। विधानसभा चुनाव से पहले राज्य सरकार इसे लेकर बड़ा ऐलान कर सकती है। नई पॉलिसी में न केवल संविदा कर्मियों को पूरा वेतन देने का प्रावधान होगा, बल्कि सामाजिक सुरक्षा की भी गारंटी दी जाएगी। इन्हें सरकारी कर्मियों के समान ही नियमों के दायरे में लाया जाएगा, यानी जिस पद पर काम उस पद पर का नब्बे प्रतिशत के बजाय हंड्रेड परसेंट वेतन मिलेगा। नई पॉलिसी पर कई स्तरों पर मंथन हो चुका है और यहाँ पे आप देख सकते हैं टी ए डी ए वगैरह भी जो दिया जाता है वो भी दिया जाएगा। साथ में पाँच लाख का स्वास्थ्य बीमा दिया जाएगा, रिटायरमेंट पर ग्रेचुटी भी दी जाएगी। तो ग्रेचुटी की भी अपडेट आपको मैंने आपको बता दी कि जब रिटायरमेंट होगा कैंडिडेट्स का तो यहाँ पर जो है उनको ग्रेचुटी भी दी जाएगी। तो ये आप देख सकते हैं, ये पहले भी अपडेट इस पर जारी की गई थी। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि पहले जो सीधी भर्ती होती थी उसमें जो है संविदा कर्मियों का बीस प्रतिशत कोटा होता था, अब यहाँ पे कोटा जो है फिफ्टी परसेंट संविदा कर्मियों का कर दिया गया है। तो ये बहुत ही अच्छी अपडेट आप सभी मध्य प्रदेश के कैंडिडेट्स के लिए रहने वाली है। तो फ्रेंड्स, पूरी अपडेट मैंने आपके साथ यहाँ पर शेयर कर दी है। आई होप ये वीडियो आप सभी कैंडिडेट्स के लिए इन्फॉर्मेटिव रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।